Hello students, class nine. So आज हम आपका chapter number thirteen why do we fall ill इसे शुरू करेंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और आजकल पेंडेमिक के टाइम में तो बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हम इसमें डिस्कस करने करेंगे। तो देखते हैं फर्स्ट वीडियो में हम आपके हेल्थ के बारे में पढ़ेंगे कि एक्चुअल में जो हेल्थ है उसे क्या कहा जाता है, हेल्थ की डेफिनेशन क्या होती है और बहुत बार आपके हेल्थ या डिजीज की डेफिनेशन जो है उसे पूछ ली जाती है। Next we will discuss about the types of disease types of diseases. In the type of diseases we will discuss about the acute and chronic diseases. Uh, then the cause of diseases के diseases होने के कारण क्या क्या है, ठीक है। इन्फेक्शियस कॉजेज भी होते हैं, कुछ नॉन इन्फेक्शियस डिजीजेस होती हैं, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो शुरू करते हैं अपना वीडियो और अपना ट्यूटोरियल। तो बच्चों चैप्टर को शुरू करने से पहले सबसे पहले हम टर्मिनोलॉजी डिस्कस करते हैं, जैसे कि हमेशा की तरह, बिकॉज इट इज इम्पॉर्टेंट कि आपको पहले से ही हर टर्म का एक आइडिया हो कि हम कौन सी टर्म, जब हम कोई, मैं जब आपके बारे में फॉर एग्जांपल एक्यूट वर्ड का यूज कर रही हूँ, हेल्थ वर्ड का यूज कर रही हूँ, इन्फेक्शियस वर्ड का यूज कर रही हूँ, तो आपको जो है वो थोड़ा सा आइडिया रहे कि हम क्या पढ़ रहे हैं, है ना। ऐसा ना हो कि आपको ऐसा लगे कि हाय मैम पता नहीं क्या बोल रही हैं। तो सबसे पहली जो आपकी टर्म रहेगी वो है हेल्थ। हेल्थ एक्चुअली में क्या होती है, किसे हेल्थ बोला जाता है, तो वो आपको पता होना चाहिए। What is health? Health is a state of physical, complete physical, mental. अब किसी भी पर्सन को हेल्थ कब कब कहा जाता है? हर कोई भी पर्सन जो है वो फिजिकली, मेंटली और सोशली हेल्दी होना चाहिए, ठीक है। अगर वो फिजिकली, ठीक है, तब उस स्टेट को हेल्थ कहा जाता है, हेल्दी कहा पर्सन कहा जाता है, ठीक है। तो अगर कोई पर्सन फिजिकली फिट है लेकिन मेंटली फिट नहीं है, ठीक है, तो वो हेल्दी नहीं हुआ, बिकॉज उसको कोई मेंटल इलनेस है, कोई मेंटली बीमारी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो सोशली, फिजिकली, मेंटली, सामाजिक, हम सोशल सोसाइटी में कैसे बिहेव करते हैं, अगर हम अकेलापन, अकेले रहना पसंद करते हैं, मीन्स कि हम मेंटली हम इतने वीक है कि हमें सोसाइटी में रहना पसंद नहीं है। तो health is a complete physical, mentally और सोशली हम क्या होने चाहिए, फिट होने चाहिए, तो हमें जो क्या कहा जाता है, हेल्दी कहा जाता है। उसके बाद है डिजीज। बच्चों डिजीज वर्ड का यहाँ पे मतलब है बीमारियां, ठीक है, बीमारी। और हेल्थ का मतलब होता है स्वस्थ, स्वास्थ्य आपका, स्वस्थ, ठीक है। तो when the body is not at ease comfortable, for example जब आपकी बॉडी कंफर्टेबल फील नहीं करती है तो उस स्टेट को डिजीज कहा जाता है, ठीक है। आप फिजिकली फिट नहीं हो, आप मेंटली फिट नहीं हो, ठीक है, कईयों को नींद नहीं आती है, इंसोम्निया हो जाता है, ठीक है, फिजिकली फिटनेस नहीं है, मीन्स आलस रहता है, लेजीनेस रहती है बॉडी में, तो ये सब क्या है, डिजीजेस के एक कुछ साइंस हैं। Next acute diseases. Acute diseases आपकी क्या होती है बच्चों, जो सिर्फ शॉर्ट पीरियड के लिए, जैसे कि हमें हेडेक हो जाता है, हम दवाई खाते हैं, ठीक हो जाता है, ठीक है।
जो कि सिर्फ थोड़े समय के लिए डिजीजेस होती है उन्हें हम एक्यूट डिजीजेस कहते हैं। आपका कॉमन कोल्ड, जुकाम भी जो है वो एक एक्यूट ही डिजीजेस है। नेक्स्ट है क्रोनिक डिजीजेस। क्रोनिक डिजीजेस बच्चों क्या होता है? क्रोनिक डिजीजेस मतलब ऐसी बीमारियां जो लंबे समय तक रहती हैं, ठीक है, जैसे आपको ट्यूबरक्लोसिस हो गया, कैंसर हो गया, ठीक है, इतनी बड़ी बड़ी बीमारियां जो होती हैं जो मतलब एक दिन में ठीक नहीं होते, उनको एक लंबा समय लगता है डायग्नोज करने में, ठीक करने में, ट्रीटमेंट करने में। तो ऐसे डिजीजेस को क्रोनिक डिजीजेस कहा जाता है, ठीक है। Next is the infectious causes. Infectious diseases क्या होती है बच्चों? ठीक है, ऐसी diseases where microbes are the immediate causes and means जो स्प्रेड होती है, मींस फैलने वाली डिजीज। इन्फेक्शियस डिजीजेस कौन सी होती है? फैलने वाली। अगर मैं आपको बोलूं कि कोई एक इन्फेक्शियस डिजीजेस का एग्जाम्पल बताइए, तो बताइए आप क्या एग्जाम्पल बताएंगे? और ये बहुत ही कॉमन एग्जाम्पल है, आप इसका एग्जाम्पल बहुत ही आसानी से दे सकते हो। जो डिजीजेस एक दूसरे के पर्सन से फैलती है, कांटेक्ट से फैलती है, उन्हें हम इन्फेक्शियस डिजीजेस कहते हैं। और इसका एग्जाम्पल आप आजकल कोरोना के बारे में तो भाई सभी सुन रहे हैं, कोविड, ठीक है, कोविड नाइनटीन, तो ये हमारी इन्फेक्शियस डिजीजेस होती हैं। नॉन इन्फेक्शियस डिजीजेस जो हमारी फैलती नहीं है, ठीक है, एक कम्युनिटी में स्प्रेड नहीं होती है, तो वो आपकी कैंसर हो सकता है, हाई, ऐसे तो नहीं है किसी को बीपी है तो अगर हम उसके साथ बैठ जाए तो हमें भी बीपी हो जाएगा, नो, वो स्प्रेड नहीं होती है। जेनेटिक एबनॉर्मेलिटीज, कोई जेनेटिकली किसी के जीन में कोई प्रॉब्लम आ गई है तो वो भी आगे जाके नहीं फैलती है। Next is the now the introductory part, the what is in, अगर हेल्थ की बात करें तो मैंने कहा कोई भी पर्सन हेल्दी कब होता है, जब वो फिजिकली, सोशली, अगर ये बॉय जो है फिजिकली, सोशली और मेंटली तीनों की तरह से जो है फिट है, तो मैं इस बॉय को क्या कहूंगी, हेल्दी कहूंगी। नहीं तो ये बॉय जो है वो हेल्दी नहीं होगा, ठीक है। It is a just a body free from the disease, means कि हमारी जो बॉडी है वो बीमारियों से फ्री है, तो ऐसे पर्सन को हम हेल्दी कहेंगे। अगर हमारी बॉडी में कोई माल फंक्शनिंग हो जाती है, कोई फंक्शन काम नहीं करता है, तो उस एबनॉर्मल कंडीशन को हम कह देते हैं डिजीज, ठीक है, और उस बॉडी को हम कह देते हैं डिजीज्ड बॉडी। जैसे कि ये, ये एक डिजीज्ड बॉडी है, ठीक है, ये आपकी एक डिजीज्ड बॉडी है। नेक्स्ट इज द कंडीशंस. अब गुड हेल्थ, आप अपना स्वास्थ्य अच्छा कैसे रख सकते हैं? प्रॉपर आप बैलेंस डाइट लीजिए। अब बैलेंस डाइट और न्यूट्रिशियस डाइट क्या होती है, कैसे आप, मैंने आपको बोल दिया जी बैलेंस डाइट लीजिए, न्यूट्रिशियस डाइट लीजिए, तो आप कैसे लेंगे? तो बच्चों बैलेंस डाइट आपकी वो होती है, आपकी जो डाइट होती है उसमें सारे न्यूट्रिएंट्स होने चाहिए, मींस उसमें कार्ब्स भी होने चाहिए, कार्बोहाइड्रेट्स भी होने चाहिए, और क्या होना चाहिए, विटामिन्स भी होनी चाहिए, और फैट भी होना चाहिए। वेरी गुड, शाबाश। नंबर फोर, प्रोटीन्स भी होने चाहिए, है ना। आपके जो डाइट है उसमें ये सब प्रेजेंट होना चाहिए, फैट्स भी होने चाहिए। अब ये सब क्यों प्रेजेंट होना चाहिए, इसे क्यों, इन्हें क्यों बोलते हैं? बिकॉज प्रोटीन क्या है, आपकी बॉडी बिल्डिंग न्यूट्रिएंट है, ठीक है। ये एक्स्ट्रा, ये थोड़ा एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन आपको मैं यहाँ पे प्रोवाइड कर रही हूँ। बॉडी बिल्डिंग न्यूट्रिएंट है। कार्ब्स और फैट्स आपको क्या देते हैं, एनर्जी देते हैं, एनर्जी गिविंग न्यूट्रिएंट्स है। आपको एनर्जी जो है वो कार्ब से मिलती है, ठीक है। विटामिन्स जो है वो आपकी बॉडी को हेल्दी रखती है। वेरियस विटामिन आप पढ़ते हो, A, B, C, E, K, D तो आपको सनलाइट से मिलती है, ठीक है। तो फिर ये सभी जो है फैट्स यहाँ पे दो बार आ गया, तो ये सभी न्यूट्रिएंट्स जो है हमारी डाइट में होने चाहिए। आप कभी भी एक तरह के न्यूट्रिएंट्स नहीं खा सकते हो। अगर आप कार्ब्स बहुत ज्यादा खाएँगे तो भी हानिकारक है। तो हमारी जो डाइट है उनमें इन सभी न्यूट्रिएंट्स का होना जरूरी है, वो बैलेंस्ड जो है वो होनी चाहिए, ठीक है। फिर है पर्सनल हाइजीन। अब पर्सनल हाइजीन में आपका क्या क्या आ जाता है, ठीक है। आपको जो है पर्सनल हाइजीन में आप क्या सीखेंगे, ठीक है। डेली जो है आपने वो नहाना है, बाथिंग, बिकॉज अब देखिए बाथिंग इतनी जरूरी क्यों है, why the bathing is important, because बच्चों जब हम नहाते हैं ना, जब हम शावर लेते हैं तो हमारे जो 90% बॉडी पे जो बैक्टीरियाज होते हैं वो मर जाते हैं। मतलब कि इन्फेक्शन होने का जो खतरा है वो हमारा बहुत ही कम हो जाता है, ठीक है। तो ठीक है, और क्या आपके पर्सनल हाइजीन में हम और क्या डिस्कस कर सकते हैं? अगर हम पर्सनल हाइजीन को यहाँ डिस्कस करें तो पहला तो हो गया डेली शावर आपने लेना है, दूसरा आपने हो गया बिफोर टेकिंग मील, खाना खाने से पहले आपको क्या करना है, हैंड वॉश करने हैं, ठीक है, हैंड वॉशिंग हो गया, ठीक है। क्लीन जो है क्लोथ्स पहनने हैं, नो पर्सनल कांटेक्ट, किसी के साथ भी आपने कांटेक्ट में नहीं रहना, खासकर आजकल तो आप ऑलवेज से नमस्ते, से नो टू हेलो, ठीक है, आपने किसी के साथ भी हाथ मिलाकर हेलो नहीं करनी है, चाहे कोई आपका कितना भी अच्छा दोस्त हो। आप यहाँ पे नमस्ते करके अपनी दोस्ती को निभा सकते हैं, बिकॉज आपके फ्रेंड को भी जो है कोरोना वायरस का खतरा जो है वो कम हो जाएगा। Now clean environment and surrounding, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपका जो आसपास का इन्वायरमेंट है वो क्लीन होना चाहिए, ठीक है। अब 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 मैंने बोला क्लीन इन्वायरमेंट, अब यहाँ पे क्लीन इन्वायरमेंट आप कैसे रखेंगे? आप बोलेंगे हम ऐसे कैसे रखें, ठीक है, जैसे कि मलेरिया जैसी बीमारियां हैं जो वो पानी का इकट्ठा होने से फैलती है। आपने कहीं भी कोई पिट है, कोई डिग, कोई खड्डा हो गया है तो उसे भर देना है, ठीक है, वहां पे आपका क्लीन पानी इकट्ठा नहीं होना चाहिए सबसे पहले तो, ठीक है। जितने भी आपके पिट्स हैं आसपास, आपने उनको क्या करना है, भरना है, ठीक है, भरना है। जितने भी आप, आप ठीक है, से नो टू पॉलीथीन्स, ठीक है, से नो टू पॉलीथीन्स। आपके आसपास का जो इन्वायरमेंट होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, बिल्कुल ही साफ होना चाहिए, पोल्यूटेड नहीं होना चाहिए, पोल्यूशन से फ्री होना चाहिए। वहां पे प्लांटेशंस जो होनी चाहिए वो ज्यादा होनी चाहिए, ठीक है। तो हमें ऐसे एनवायरनमेंट में रहना चाहिए। हेल्दी एयर हो, कोई पोल्यूशन ना हो आपके पास पर। रोज हमें एक्सरसाइज करनी चाहिए। अब एक्सरसाइज हमें क्यों करनी चाहिए बच्चों? एक्सरसाइज जो है वो हमें हेल्प करती है। एक्सरसाइज हमें सिर्फ बीमारियों से ही दूर नहीं रखती है, एक्सरसाइज हमें फिजिकली तो स्ट्रांग बनाती ही बनाती है। फिजिकली तो हम स्ट्रांग बनते ही बनते हैं, लेकिन हम मेंटली भी स्ट्रांग बन जाते हैं, ठीक है, मेंटली भी हम स्ट्रांग हो जाते हैं। इसलिए एक्सरसाइज का हमारी बॉडी में बहुत बड़ा रोल है। हमें डेली जो है 15 मिनट्स एक्सरसाइज तो करनी ही चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है प्रॉपर रेस्ट। आपको अपनी बॉडी को थकाना नहीं है, आपकी बॉडी रेस्ट मांगती है, इसलिए rest is the necessary. Now the good standard of living and economic status, आपका जो रहने का तरीका है वो अच्छा होना चाहिए, हेल्दी लाइफस्टाइल होना चाहिए, ठीक है। कोई अगर हमें, मैं आपको बोलूं कैसा लाइफस्टाइल होना चाहिए हमारा, ठीक है, ऐसा नहीं है कि आपका बहुत रिच लाइफस्टाइल होना चाहिए, बहुत ही आप वीआईपी हो, बहुत नहीं, आपका लाइफस्टाइल ऑलवेज हेल्दी होना चाहिए, ठीक है। सादा जीवन होना चाहिए हमारा, ठीक है, सादा भोजन हमें खाना चाहिए। Now what is disease?
डिजीज क्या होती है? When the body is not at ease, मतलब जब बॉडी हमारी कंफर्टेबल फील नहीं क्या करती है, ठीक है, जब हमें लगता है कि हमारी बॉडी कंफर्टेबल फील नहीं करी तो मतलब कि हमें कोई ना कोई बीमारी हो रही है, ठीक है। मीन्स कि हमें फंक्शनिंग में हमें प्रॉब्लम हो जाती है, जैसे कि आजकल कोरोना का केस है, कोरोना का पीरियड चल रहा है, हमें फीवर आता है तो हमारी बॉडी जो है वैसे वर्क नहीं करती जैसे नॉर्मली हमारी बॉडी रोज वर्क करती है। तो बेटा डिजीजेस को हमने टू टाइप्स में डिवाइड किया गया, एक्यूट और क्रोनिक, ठीक है। क्रोनिक डिजीजेस और एक्यूट डिजीजेस क्या होती है उसको डिस्कस करेंगे। तो एक्चुअली में डिजीजेस के आपके कारण क्या क्या है, ठीक है। आ, या तो आप जो आ, आपका जो फूड है वो आप न्यूट्रिशियस फूड नहीं लेते हो, ठीक है, आप बाहर का फूड बहुत ज्यादा खाते हो, for example junk food, junk food is totally unhealthy. Junk food को हमें, जंक फूड मतलब हेल्दी, नॉन हेल्दी फूड, ठीक है, जरा भी हेल्दी नहीं होता, ये बॉडी को जो है स्लो डाउन कर देता है, बॉडी के फंक्शन को। और आजकल बहुत सारी बीमारियाँ जो है उसका रीजन जंक फूड ही है। अनहेल्दी और डर्टी सराउंडिंग, आप पोल्यूटेड एनवायरनमेंट में रहते हो, वहाँ पे इतना ज्यादा पोल्यूशन है तो आपको बीमारियाँ लगेंगी ही लगेंगी। तो आपका जो सराउंडिंग है वो कैसा है वो भी डिपेंडेंट करता है। चाहे आप हेल्दी डाइट ले रहे हो, सब कुछ कर रहे हो, लेकिन अगर आप एक पोल्यूटेड एनवायरनमेंट में बच्चों सरवाइव कर रहे हो तो कभी भी आप हेल्दी नहीं रह सकते। Now contact with infected person, अब आजकल कोरोना के पीरियड में अगर आप किसी कोरोना वायरस के पेशेंट से मिल लेते हो तो आपको भी कोरोना होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, है ना। तो फिर डिजीजेस होने का ये भी एक कारण है। Now the using the personal belongings of an infected person, आप इन्फेक्टेड पर्सन से मिल रहे हैं, ठीक है, फॉर एग्जांपल किसी को कोरोना हो गया और वो शादी में चला गया, स्कूल में बच्चा वो चला जाता है, तो क्या होगा, कोरोना जो है वो ज्यादा फैल जाएगा। नाउ अगर हम अनहाइजीनिक फूड खा रहे हैं, हमारा वाटर भी जो है वो क्लीन नहीं है, तो इससे क्या होगा, हमारी जो है डिजीजेस होने के चांसेस जो है वो ज्यादा फैल जाएँगे। Now the lack of unhygienic, for example आपने जो खाना है वो ढका नहीं है, तो ऑलवेज जब भी हम खाना बनाते हैं तो आपने उसको ढक के रखना है, बिकॉज अगर वहाँ पे मॉस्किटोज जो होते हैं, कुछ कॉकरोचेस जो होते हैं वो खाने के ऊपर बैठ जाते हैं और हमें पता भी नहीं चलता है कई बार, ठीक है, हम वही खाना खा लेते हैं तो हमें फूड पॉइजनिंग जैसी बीमारियाँ हो जाती हैं। तो always cover the food before eating. खाना का आपने बना लिया है, कुक कर लिया है, तो उसके बाद उसे आप कवर करके रखिए। Now the health and its failure. अब हेल्थ जो है वो क्या है? हेल्थ आपको मैंने बताया कि हेल्थ वही होता है फिजिकली जो बंदा फिट है, उसकी फिजिकली सराउंडिंग सब कुछ फिट है, तो वो क्या होता है, फिजिकली मेंटली सोशली जो होता है वो बंदा फिट होना चाहिए। Now five F, What is to be done, ठीक है, fluids, finger, flies, fields, flood. Protect the water source and treat the store. अगर सबसे पहली बात पानी है, पानी को बचाना बहुत जरूरी है। वाटर पोल्यूशन हो रहा है, पानी गंदा होता है, हमें उसे तो हेल्दी पर्सन को इससे बचाने के लिए बहुत ही ज्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है। फीकल मैटर कई बार फ्रूट्स में चला जाता है। वॉश हैंड बिफोर, कभी भी अगर आप खाना पकाते हैं तो उससे पहले या खाना खाने से भी पहले आपको हमेशा जो है अच्छे से हैंड वॉश करने चाहिए। डिफिकेशन के बाद भी आपको हैंड वॉश करने चाहिए, ठीक है। आप फ्रेश हो रहे हैं आफ्टर दैट आप you will wash your hand, ठीक है। हमेशा जो है आपको अपने खाने को जो है वो कवर करना चाहिए, जैसे कि मैंने आपको बताया। जब भी आप खाना खाते हैं तो हमेशा सब्जियां खरीदते हैं तो उन्हें अच्छे से वॉश करिए। कभी भी अगर आप किसी शॉप से फ्रूट लेते हो बच्चों, तो आपने फ्रूट को एकदम से नहीं खाना है, आपने उसको पहले अच्छे से पानी से वॉश करना है, फिर आप उसे यूज करिए। अवॉइड ओपन डेफिकेशन, ठीक है। आप अगर आप किसी को देख भी लेते हो कोई ओपनली डिफिकेट कर रहा है तो आपने उसको समझाना है, उसे अवेयर करना है, ठीक है। आप तो पढ़े लिखे हो, आप ऐसा क्यों करोगे? अगर कोई आप देख लेते हो तो आपने हमेशा ये चीज ध्यान रखनी है कि हमें ओपनली डिफिकेशन नहीं करनी है, ओपनली फ्रेश नहीं करना है, मीन्स कि हमें टॉयलेट्स का यूज करना है। नेक्स्ट है proper drainage system and treatment of water. जो ड्रेनेज सिस्टम है, मतलब पानी का जो है, ताकि फ्लड ना आए तो एक प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम होना चाहिए पानी का, कहाँ से पानी की निकासी होनी चाहिए, ये एक प्रॉपर वे में होना चाहिए। हेल्दी पर्सन को ये सारी चीजें एक अपनानी चाहिए। Now what is the acute and chronic diseases, ठीक है। अच्छा, इससे पहले हमें आपको कुछ चीजें, आपसे कुछ क्वेश्चन पूछूंगी। अगर आप किसी को हेडेक होता है, हेडेक होता है तो वो कितने समय के लिए होता है? क्या हेडेक्स और कैंसर एक जैसी बीमारियां हैं? क्या कोरोना और कैंसर एक जैसी बीमारियां हैं? नहीं ना। तो फिर ऐसा क्यों है, वो हम डिस्कस करेंगे। एक्यूट डिसीजेस क्या होती है? ऐसी डिजीजेस जो सिर्फ शॉर्ट पीरियड के लिए आती है, बहुत ही छोटे समय के लिए। अब कोरोना भी जो है फोर्टीन डेज के लिए आता है, उसके बाद जो है वो भी ठीक हो जाता है ना। तो जैसे कि आपको कफ हो जाता है, कोल्ड फीवर है ना, तो ये सभी आपके एक्यूट डिसीजेस होती है, छोट लंबे समय के लिए नहीं होती, ठीक है। और ये हमारी बॉडी, हमारी बॉडी जो है कुछ समय के बाद हील हो जाती है और हम बिल्कुल जो है फिट दोबारा से हो जाते हैं। पर क्रोनिक डिजीजेस क्या होती है, जो लाइफ टाइम चलती है। कई डिजीजेस ऐसे होते हैं जो जिंदगी भर खत्म नहीं होती, लोगों की डेथ भी हो जाती है उसके वजह से। तो जैसे कि आपका एलिफेंटिसिस हो गया। एलिफेंटिसिस ऐसी बीमारी है कि जो लोग, इंसान का जो शरीर है वो एलिफेंट की तरह होने लग जाता है। देखिए आप यहाँ पे इसकी लेग जो है एलिफेंट की तरह हो गई है। Cholesterol, heart attack, cancer, emphysema, bronchitis, asthma, ऐसी बीमारियां जो लंबे समय तक चलती है और वो और ये जो है इंसान की जो शरीर है उसको खाने लग जाती है, मीन्स तोड़ देती है। इंसान जो है दोबारा फिट कंडीशन में नहीं आता, वो हमेशा ही डिजीज्ड ही रहता है, है ना। जब किसी को क्रोनिक हो जाएगी तो वो डिजीज्ड ही रहेगा। Now the cause of the diseases, the cause is the, दो तरह के इसके कॉज है, immediate cause and contributory cause. अब इमीडिएट कॉज क्या है? इमीडिएट कॉज ये होता है बच्चों कि ऑर्गेनिज्म एंटर आवर बॉडी, कोई भी ऑर्गेनिज्म हमारी बॉडी में एंटर हुआ और हमें डिजीज हुई। जैसे कि, जैसे कि मैं आपको बताती हूँ अभी, वेट, फॉर एग्जाम्पल कोरोना, ये है कोरोना। कोरोना वायरस जो है, अब आजकल कोरोना वायरस इतना फैला है तो इसका एग्जाम्पल लेना तो बनता ही है। कोरोना वायरस है जो, वो पर्सन के अंदर गया और उस पर्सन को कौन सी डिजीज हुई? कोविड हो गया उस पर्सन को। तो ये हुआ इंटरमीडिएटरी कॉज, ठीक है, इंटरमीडिएटरी कॉज हुआ ये। कॉन्ट्रीब्यूटरी कॉज आपके क्या होते हैं? मींस सेकेंडरी फैक्टर, मींस आपकी बॉडी के अंदर ऑर्गेनिज्म नहीं गया, वो कैसे गया? आपने गंदा पानी पी लिया, ठीक है, आपके आसपास की जो जहाँ एनवायरनमेंट है वो साफ नहीं है, आपने कंटेमिनेटेड फूड। अब कंटेमिनेटेड फूड का यहाँ पे क्या मतलब है? मीन्स आपको पता हो, पता भी होगा शायद, अगर नहीं भी पता होगा फिर भी, ऐसा फूड जिसमें जो है इन्फेक्शन हो चुका है, मीन जिसमें जो है बैक्टीरिया जो है वो एंटर हो चुके हैं। फॉर एग्जाम्पल एक फूड था उसमें कोरोना वायरस चला गया, अब कोरोना वायरस फूड में थोड़ी जाएगा मैम, है ना, तो मैं एग्जाम्पल के लिए आपको समझा रही हूँ। तो वो फूड आपका जो है वो कंटेमिनेटेड हो गया, है ना। इम्प्रॉपर नरिशमेंट, पॉवर्टी, गरीबी, ठीक है, आप अच्छी कंडीशंस में नहीं रहते हैं, पैसा नहीं है आपके पास, घर नहीं है, आप बहुत ही अनहाइजीनिक कंडीशंस में रहते हैं, तो ये आपके कंट्रीब्यूटरी कॉज होते हैं जो आपकी कंट्रीब्यूट करते हैं डिजीज करने के लिए, ठीक है। कंट्रीब्यूटरी कॉज है जो आपकी हेल्प करेंगे कि आपको बीमारियां हो। आप गंदा पानी पी रहे हैं, आपके घर में साफ पानी नहीं आ रहा है, आप क्या करना, पानी तो पीना ही पड़ेगा, तो आप डर्टी वाटर पी रहे हो और आप बीमार पड़ रहे हैं, तो ये कंट्रीब्यूटरी कॉजेज होते हैं। नाउ द इन्फेक्शियस कॉजेज क्या होते हैं? ऐसी डिजीजेज जब micro organisms are the immediate cause, मतलब आपकी बॉडी में जो है सीधा जो है आपके अंदर चलेगी और वो इन्फेक्शन जो है स्प्रेड होता है, जैसे कि फॉर एग्जांपल कोरोना वायरस आप एक दूसरे से टच से जो फैलता है, ठीक है। नॉन इन्फेक्शियस ऐसे होते हैं जो स्प्रेड नहीं होते हैं, एक इंसान में ही रहेंगे, आप उस इंसान से मिल रहे हो, फॉर एग्जाम्पल आप कैंसर के पेशेंट से मिल रहे हैं तो आपको थोड़ी कैंसर हो जाएगा, मीन्स ये नॉन स्प्रेडेबल होते हैं, नॉन कम्युनिकेबल होते हैं, ये स्प्रेड नहीं होते हैं, ठीक है बच्चों। नाउ इन्फेक्शियस डिजीजेस, ठीक है, अब इन्फेक्शियस डिजीजेस कौन सी होती हैं जो फैलती हैं, स्प्रेड होती है, जैसे कि चिकन पॉक्स हो गया, एड्स हो गया, डेंगू हो गया, ठीक है, कॉलेरा हो गया। अब टाइफॉइड जो है, ठीक है, अब चिकन देखो इस बच्चे को चिकन पॉक्स हुआ है, कैसे इसके थोड़े छोटे छोटे जो है इस पे दाग पड़ गए हैं इसके फेस पे, ठीक है, तो टाइफॉइड और कॉलेरा और टीबी एक ऐसी बीमारी है जो बैक्टीरिया से होती है। मलेरिया, काला अजर आपके प्रोटोजोआ कॉज करते हैं। ये ये ऐसे बैक्टीरिया है, ऐसे ऑर्गेनिजम्स है जो बीमारियाँ कॉज करते हैं। ठीक है, now the next is one, now the next one is the, ठीक है, the diseases are spread by the microbes. अब जो ऐसी डिजीजेस जो है बच्चों माइक्रोब्स फैलाते हैं, ठीक है, पर्सन टू, अगर किसी एक, एक इंसान को डिजीज, अब चिकन पॉक्स अगर एक इंसान को हो जाएगा तो उसे भी वो क्या होगा, चिकन, अगर, अगर आप चिकन पॉक्स वाले पर्सन से मिलेंगे तो आपको भी चिकन पॉक्स होने के चांसेस जो है वो हो जाते हैं। ठीक है, तो कोरोना वायरस भी क्या है, एक इन्फेक्शियस डिजीज ही है। Next is the infectious agents क्या होते हैं, ऐसे जो, जो बीमारियाँ फैलते जैसे जिनकी वजह से हमें बीमारी होती है वो क्या होते हैं, इन्फेक्शियस एजेंट्स होते हैं। जैसे कि अब, अब कोरोना वायरस भी क्या है, कोरोना वायरस भी आपका एक इन्फेक्शियस एजेंट ही है। ठीक है, जो क्या कर रहा है, हमें बीमारी कॉज कर रहा है। वायरस हो गया, बैक्टीरिया हो गई, जो हमें बीमारियाँ करते हैं वो हमारे इन्फेक्शियस एजेंट्स कहलाते हैं। नाउ नॉन इन्फेक्शियस डिजीजेस क्या होती है बच्चों, ऐसी डिजीजेस जो फैलती नहीं है, स्प्रेड नहीं होती है। आप ऐसा, फॉर एग्जांपल इस बंदे को कैंसर है, अगर आप इस बंदे से मिलते हो तो आपको कैंसर नहीं होगा। ठीक है, ऐसे डिजीजेस फैलती नहीं है, वो सिर्फ एक जगह ही रहती है, एक बंदे को में ही रहेगी। कैंसर हो गया, डायबिटीज हो गई आपकी, हार्ट अटैक हो गया, क्रोनिक लंग डिजीज हो गई, ये आपकी नॉन इन्फेक्शियस डिजीजेस कहलाती है और इन्हें हम नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेस भी कहते हैं। नाउ अब आपका यहाँ पे फर्स्ट वीडियो खत्म होता है, बाकी हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे कि ऐसी इन डिजीजेस का रोकथाम के लिए हम क्या-क्या करते हैं। तो व्हाट इज डिजीज, डिजीज क्या होता है बच्चों? डिजीज एक स्टेट होती है इन विच बॉडी, जब बॉडी जो है हमारी माल फंक्शनिंग हो जाती है, हमारी बॉडी एबनॉर्मल कंडीशन में हो जाती है, नॉर्मली वर्क नहीं करती है, तो ऐसी कंडीशन को हम डिजीज कहते हैं। क्रोनिक डिजीजेस आपकी क्या होती है? क्रोनिक डिजीजेस आपकी वो होती है जो लॉन्ग पीरियड तक रहती है, जैसे कि कैंसर हो गया, ट्यूबरक्लोसिस हो गया, एड्स हो गया। अब एड्स की फुल फॉर्म क्या होती है जल्दी से बताइए। शाबाश, very good. Acquired immuno deficiency syndrome. बच्चे ये क्वेश्चन पेपर में आता है, आपको याद रखना है। जो एड्स है वो एचआईवी की वजह से होता है। HIV is the virus, human immuno virus. ठीक है, what is the acute diseases? Acute diseases आपकी कौन सी होती हैं जो शॉर्ट टर्म के लिए होती है, तो इसका फर्स्ट इसका आंसर जो है वो क्रॉनिक है। Which bacterium is responsible peptic ulcer? Peptic ulcer के लिए कौन सा बैक्टीरियम रिस्पॉन्सिबल है, तो वो है आपका Helicobacter pylori.
Name the microbe that does not have its own biochemical mechanism but depends upon the host है। तो वायरस एक ऐसा होता है, अब वायरस का केस समझते हैं थोड़ा सा। बच्चे, अब वायरस का थोड़ा सा समझना ज़रूरी है बिकॉज़ हम कोरोना वायरस के पीरियड में आजकल सरवाइव कर रहे हैं, ठीक है? तो कोरोना वायरस क्या होता है बच्चों? वायरस एक तरह से लिविंग भी है और नॉन लिविंग भी है, ठीक है? वायरस हमारा लिविंग भी है और नॉन लिविंग भी है। जब तक वायरस इंसान के शरीर में नहीं है, मींस वो इन्वायरमेंट में है, हवा में है, मिट्टी में है, कहीं भी है, ठीक है, तब तक वायरस नॉन लिविंग है। मींस उसको लिविंग बनने के लिए किसी लिविंग पर्सन की ज़रूरत होती है। जब ये वायरस किसी की बॉडी में जाएगा, चाहे वो ह्यूमंस है, चाहे वो एनिमल्स है, कोई भी है, तब ये वायरस जो है लिविंग हो जाएगा और ये जो है बीमारियाँ फैलाएगा, ठीक है। तो कुछ इस तरह से वायरस का लाइफ साइकिल होता है, ठीक है। So thank you so much बच्चों। आई होप कि आपको फ़र्स्ट वीडियो अच्छा लगा होगा और आपको अच्छे से कंसेप्ट जो है वो क्लियर आए होंगे, ठीक है। So stay in the corona virus period you will understand कि how we will you will stay home, अपने घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए, ठीक है। Thank you.